आज की जो बड़ी खबर है यानि तीन तलाग भारत छोड़ो उस पर हमारी विशेश का प्रिच और हम आपको बता दें कि लोग सभा में ये पहला बड़ा विशे है चर्चा के लिए आज इस पर हर पार्टी का क्या रुख होगा इस पर सबकी नज़र रहेगी क्या तीन तलाग का बिल आखरकार कानून बन पाएगा लेकिन इस से पहले इस घंटे की जो बड़ी बाते हैं इसे हैं विधेक से जुड़ी जानते हैं प्रतिमास से जीने हां बिलकुल तीन तलाग पर आज लोग सभा में चर्चा होनी है और बीजेपी ने सभी सांसदों को इसके लिए विप जारी किया है यानि सभी सांसदों का लोग सभा में मौझूद होना कमपलसरी कर दिया गया बीजेपी की ओर से और कॉंग्रिस ने भी अपने सभी सांसदों को लोग सभा में मौझूद रहने के लिए विप जारी किया है बैठक में विधैक पर रुख तै करेगी कॉंग्रिस एक बैठक करेग जिसमें तै होगा कि उसका रुख इस पूरे मामले पर इस बिल पर क्या रहने वाला है जी ने हाँ मिलको're standing committee में भीजने की मांग कर सकती है congris party सुटरों के हवाले से बड़ी जानकारी हमें मिल रही है 11 बजे चरचाइस से पहले 10 बजे congris party की बाकाएदा बैठक हुई है और अब ये जानकारी हमें मिल रही है कि 3 तलाक को standing committee में भेजने की मांग कर सकती है congris party अशीश कुमार सिंग का इस खबर पर रुख करेंगे आशीश तो इसका मतलब एक बार फिर से पेच फस्ता हुआ और अब इसे लटकाने के लिए अब स्टैंडिंग कमिटी बे भेजने की तयारी लेकिन सूत्रों ने बताए कि कॉंगर्स पार्टी आज चर्चा में शामिल होने के बाद वोटिंग के वर्ट इस बिल को स्टैंडिंग कमिटी को भेजने की मांग करेगी हलाकि संख्यावल सरकार के पास है, सरकार इसको लोगसभा में पास करा लेगी लेकिन आगे चलके राजस्वाब में फिर ये मामला टक सकता है क्योंकि कॉंगर्स पार्टी ने अपना रुख साफ कर दी आपसे कुछ दिर पहले संसर्थ में बैठक होई और ये तैग किया गया है कि कॉंगर्स पार्टी चर्चा में शामिल होगी नहीं है तो इसको स्टैंडिंग कमिटी को भेजेते हैं यानि आशीश हम ये कह सकते हैं कि तीन तलाग पर अगर कॉंगर्स पार्टी यही रुख लेती है स्टैंडिंग कमिटी में भेजने का तो तीन तलाग को कानून बनने में फिर वक्त लगेगा यानि मामला फंस जाएगा देखे जैसा मैंने आपको कहा कि लोगसभा में संख्या बल सरकार के पास है पास करा सकती है लेकिन कानून का रूप लेने के लिए राजसभा से फिर से पास कराना पड़ेगा और निश्चित तौर पर जो संख्या राजसभा की है और उसमें कॉंग्रिस का ये पोजिशन लेना खास करके इन तीन स्टेट में चुनाव जीतने के बाद जो लेकर राजसभा में चलते कल तक के लिए स्थगित हो गई है लोग सभा में राफेल विवात को लेकर कॉंग्रिस का हंगामा ये बड़ी खबर सामने आ रही है राजसभा जहां कल तक के लिए स्थगित कर दी गई है वहीं राफेल का मुद्दा कॉंग्रिस पार्टी ने लोग सभा में उठाया तब जबकि लोग सभा में आज तीन तलाक का बिल जो है वो चर्चा के लिए लिस्टेड है कॉंग्रिस पार्टी की सेहमती से उसको लिस्ट किया गया है कॉंग्रिस पार्टी स्टैंडिंग कमिटी में भीजने की मांग कर सकती है चर्चा में शामिल होने के बाद कि लोग सभा की तस्वीरे आप देख रहे हैं देखे किस तरह से राफेल के मुद्धे पर लोग सभा में इस वक्त हो रहा है हंगामा ट्रॉड़ किसी सब्सक्राइब ते उस्वीरे पारी प्रणाराइब ऑ्रणाः मामें भीजने कूंथ сам कि वेहां देखे करने क्याइट पार्णाव ट्रॉड़ कि तेस्टेशंग बाद वे डंच देस्ट पारंच पेरहने कि लुट्ड तेखे किसी जावारी पार्णार्स आप देखने हैं लोड़ समह में राफेल पर हंगामा और हंगामे की बीच वी प्रश्टिकाल चल रहा है इस वर मंत्री जैन से ना जवाब दे रहे हैं दिवीश्ट रुवेदी के सवाल का अब नजर इस बात पर रहेगी कि इस हंगामे को शांत करके क्या तीन तलाग के बुद्धे पर आज चर्चा होती है क्योंकि देश की मांग है देश में हर उस इंसान की जो जानता है कि तीन तलाग कुरीती है तीन तलाग भारत छोड़ो हम लगाता राज की इस बड़ी ख़बर पर बने हुए है जल लोट रहा है राज्य सभा कल तक के लिए स्थगित कर दी गई है अलाकि बड़ी जानकारी हमें ये मिल रही है सुटू के अवालत से की कॉंग्रेस पार्टी इस बिल को स्टैंडिंग कमिटी में भेजने की मांग करेगी लोगसभा में चर्चा में शामिल होगी कॉंग्रेस पार्टी और इस बीच कानून मंत्री रवी शंकर प्रसाथ क्या कह रहे हैं सुनते हैं अवालन ये विडियो बोर्ड लग्स आपज्डिंगी और अवन द्यूशनी इस पार्टी इस बीच्टी अवाल धन इस अटशीवाज और नायव्णिस्टे बूट पार्लग्टाशन चर्टिंग्सEर्यों-ट्रशियों टूब्साय इस बादिंग्स्ट इस बादियों प्रशनकाल के दौरान प्रशनकाल रोक करके 12 बजे तक लोगसभा को स्थगित किया गया है और अब इसके बाद संभावना इस बात की रखिये आप कि तीन तलाक जो की लिस्ट किया गया है आज चर्चा के लिए तीन तलाक का बिल उस पर चर्चा होगी लेकिन फिलहाल राफेल विबात पर कॉंग्रस के हंगामे के चलते लोगसभा को 12 बजे तक के लिए स्थगित कर दिया गया है राज्य सभा कल तक के लिए स्थगित की गई है इस बीच लगातार जैसे के हम आपको जानकारी दे रहे हैं क्योंकि हर पार्टी अपनी रणीती बना रही है और राज्य सभा में इस बिल को कानून बनाने के लिए कॉंग्रस पार्टी के समर्थन की जरूरत बीजे पी को है कॉंग्रस पार्टी सूत्रों के वारे से जानकारी मिल रही है कि इस बिल को स्टैंडिंग कमिटी को भीजने की मांग करेगी चर्चा में शामिल होगी कॉंग्रस पार्टी लेकिन उसके बाद रोक होगा स्टैंडिंग कमिटी में भेजने का और इस बीच बड़ी जानकरी लोगसभा 12 बज़े तक के लिए सगित करनी पड़ी है राफेल विवाद पर कॉंग्रेस का लोगसभा में हंगामा बीजेपी से हमारे साथ रोहे चेल जी मौझूद है रोहे जी मामला तो फस गया आप लोगों के लिए क्योंकि अगर स्टैंडिंग कमिटी में इस मामले को भीजा जाता है तो बिल बिली रह जाएगा अगर किसी प्रफ़ा जी पर बैट बैट बेट बैट बैट आप सोचिए हलाला जैसे चीज जो भारत में आज मुझे लगता है अगर तलाक वे खान साब को मैं सुन रहा था हूँ अधिकारों की बात तो कर रहे थे पुछो की लेकिन मेरी बहने यहाँ पर बैटी हो बताएंगे साब कर्फ़ाइब करें यहाँ नंत में करप रहे हैं वह तो जवाब वह देंगे लेकिन जैसा है अभी में रोजित भाई हमें अमने कि हलाला और तलाक इन Sब को समझने के लिए कुरान में हलाला अलफाज कहीं भी नहीं रहे हला एक प्रोसीजर करती है वो सब गलत है लिए के बार से मिलाने कानुन बने में क्या दिक्क्त है जो वह सकल साओं तो इस तरीके से यह महिलाओं के उपर होता है देखिए इस तरीके की चीज़ है आप इसको बढ़ावा क्यों जाते हैं महिलाओं के साथ सम्मान देना चाहिए बरावर का अधिकार देना चाहिए और कॉंग्रेस पार्टी तो यह कह रही है कि जो सेक्षिन 15 की बात कर रही है सेक्षिन 15 के इस तरीके इस तरीके के बात कर रही है कि unlawful है unconstitution है इससे बड़ा सविधान क्या होगा सुप्रीम पोर्ट ने का कहा सुप्रीम पोर्ट ने का मजिस्टेट करेगा कि गलत है कोई यह थोड़े ना है कि उसको जाते ही सजा हो जाएगी मजिस्टेट करेंगे कि उनको सजा होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए लेकिन जब अन्दर लोगों को बिठान के उसमें चर्चा करनी चाहिए लेकिन अरे हाजिक साथ मुस्लिम महिलाओं से सुझा में चर्चा हुई है सबसे सारे पक्षों से बैढ़ के चर्चा हुई है मेरे बैठी है सबसे एक बात बताइए ना सबसे चर्चा हुई नहीं नहीं पूरा 90 परसंट मुस्लिम समाग तर्चा मैलाओं की चिंता लिए बैठे आजए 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 जो मैला बैठी है सबस्क्राइब करके जो काम मश्मरे से होगा दोनों फरीकेन को बठागे मर्द को वी औरत को भी दोनों तरब से लोगों को बिठागे जब पताय करोगे तो ज्यादा अच्छी बात आईगी हमारा कहने का बच्छा इतने सालों तक साला मश्मरे के लिए आप लोग अपनी समाज में घूम से रहे तब तक को यह नहीं नहीं हो घर में सिर्फ सोचन होता अच्छा नहीं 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 हम तो करें लौ मिनिश्टर को बुलाना चाहिए था पूछना चाहिए था किससे पूछे दोनों परीगे चौदा सौना चाहिए इस चानल को अजिक साब देख रहा हुने समझ आ रहा है कि समझा रहा है कि समझा इस के साथ शौर के साथ ने तो पर नहीं से था कानून बनना चाहिए लेकिन कुछ देख रुखना पड़ेगा लेकिन देखिए चर्चा कहती है जिस मामले पर देश की सर्वोच अदालत कह देती है सभी पक्षों को सुनने के बाद कि यह असंवध्धानिक है अगर सरकार के अपने विवेक में सरकार को लगता तो सरकार कानून बनाए उस मामले पर किंतु परंतु धर्म सियास तुष्टी करण सब कुछ सामने आ रहा है और जो महिलाएं अपनी जिंदगी को खत्म करती हुई दिख रही है इस तीन तलाग के दंश को लेकर उनकी कौ सुनेगा क्या इस देश में लोकतंत्र में समान अधिकार महिला पुरुष को नहीं मिलने चाहिए हमारी चर्चा तीन तलाग भारत छोडों पर लगातार जारी रहेगी ये कहते हुए कि लोकसभा 12 बजे तक के लिए स्थगित हुई है और 12 बजे इस बात की पूरी संभाव अना है कि जब सदन वापस आएगा उम्मीद ये करनी चाहिए कि लोकसभा में तीन तलाग के मुद्दे पर दिल पर आज हुगी चर्चा बड़ी खाबर पर लगातार बने हुए जान लोटर कि अना है कि अना हुई है